तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ stree के पार्ट टू को। तो पार्ट वन में हमने देखा था कि श्रद्धा ने विकी और उनके दोस्तों के साथ मिलकर चुड़ैल को गांव से भगा दिया था, यानी stree को गांव से भगा दिया था। और आखिर में श्रद्धा चंदेरी को छोड़कर जा रही होती है और जब वो बस में होती है तब वो चुड़ैल की चोटी को अपनी चोटी के साथ जोड़ लेती है एंड अचानक से बस से गायब हो जाती है। और अब शुरू होता है stree का पार्ट टू। तो अब एक साल बाद हम दोबारा से stree यानी चुड़ैल को देख पाते हैं, जो दोबारा से पूजा वाली रात को गांव के अंदर जा रही थी। लेकिन तभी वो अपनी मूर्ति को देख पाती है जिसमें लिखा हुआ था, ओ stree रक्षा करना। और इसे पढ़कर stree को ऐसा लगता है कि गांव वाले अब उसकी इज्जत करने लग गए हैं, इसीलिए stree अब गांव के अंदर नहीं जाती और लोगों को परेशान करना छोड़ देती है। लेकिन stree के चले जाने के बाद गांव में एक और बड़ी परेशानी आती है। हम एक लड़की को देख पाते हैं जो कि अपने घर के बाहर फ़ोन चला रही थी, बट तभी एक कटा हुआ सर उसके सामने आता है और ये कटा हुआ सर लड़की को लेकर यहाँ से गायब हो जाता है। अब ये कटा हुआ सर है किसका और इसकी कहानी क्या है ये तो हमें बाद में पता चलेगा। तो अब कुछ सालों बाद हम गांव में stree की बड़ी सी मूर्ति को देख पाते हैं। गांव वाले stree की अब पूजा करते हैं और stree के नाम पर गांव में बहुत सारे फंक्शन वगैरह होते हैं। खैर, अब हम यहाँ रुद्र भैया को देख पाते हैं जिनके पास एक चिट्ठी आती है। इस चिट्ठी के अंदर चंदेरी पुराण के फटे हुए पन्ने रखे थे, जो पन्ने पिछले वाले मूवी में गायब हो गए थे। तो ये पन्ने रुद्र भैया को किसने भेजे, ये खत किसका था, ये हमें बाद में पता चलेगा। जिसके बाद हम यहाँ विकी को देख पाते हैं जो पागल हो गया था, मतलब वो हर जगह पर श्रद्धा को ही देख रहा था। खैर, अब यहाँ पर रुद्र भैया आते हैं और विकी को समझाते हैं कि वो ऐसा पगलाना बंद कर दे और साथ ही में वो चिट्ठी के बारे में बताते हैं जिस चिट्ठी के अंदर वो पन्ने रखे थे और वहाँ पर लिखा हुआ था कि वो आने वाला है। यहाँ पर शायद से कटे हुए सर के बारे में बात हो रही है कि कटा हुआ सर आ गया है। खैर, फिलहाल तो विकी इस बात पे ध्यान नहीं देता। जिसके बाद हम बिट्टू की गर्लफ्रेंड चिट्टी को देख पाते हैं। हाँ, बिट्टू की अब एक गर्लफ्रेंड है जिसका नाम है चिट्टी। तो रात को बिट्टू अपनी गर्लफ्रेंड के घर जाकर अपनी गर्लफ्रेंड को लोरी सुनाकर सुला देता है और फिर यहाँ से जाने वाला होता है। लेकिन तभी वो कटा हुआ सर यहाँ चिट्टी के पास आता है और चिट्टी को भी यहाँ से ले जाता है। तो अब विकी को भी ऐसा लगता है कि गांव में अब एक दूसरी बड़ी परेशानी आने वाली है। गांव वालों को पता चल जाता है कि कोई सर कटा दानव आ गया है। खैर, इसके बाद विकी दोबारा से चुड़ैल के किले में जाती है जहां पर वो श्रद्धा को देख पाता है और श्रद्धा यहाँ पर बताती है कि सर कटा दानव वापस आ गया है और वही सर कटा दानव लड़कियों को गांव से गायब कर रहा है। और यहाँ किले के अंदर हम उस सरकटे की मूर्ति को भी देख पाते हैं। इसके बाद विकी अपने दोस्तों के पास आता है और उन्हें भी सरकटे दानव के बारे में बताता है। और फिर रुद्र भैया अपनी उसी चिट्ठी को निकालते हैं जिसे पढ़कर उन्हें सरकटे दानव के बारे में पता चलता है। तो दरअसल वो सरकटा दानव गांव का मुखिया हुआ करता था और वो लड़कियों का काफ़ी अय्यास था और वो एक वैश्या के साथ रहा करता था। लेकिन बाद में जब वो वैश्या एक लड़के के साथ शादी कर लेती है तब ये चीज़ मुखिया से देखी नहीं जाती और वो मुखिया वैश्या के पति को जान से मार देता है और फिर वैश्या को भी उसकी बेटी के सामने आग में जलाकर जान से मार देता है। और फिर वही वैश्या आगे जाकर stree बनती है, यानी चुड़ैल बनती है। फिर चुड़ैल बनने के बाद वो मुखिया और उनके दोस्तों को जान से मार देती है। लेकिन अब stree की आत्मा के जाने के बाद उस मुखिया की आत्मा गांव में आ गई है और गांव के लड़कियों को परेशान करने लग गई है। और वो सरकटा दानव यानी मुखिया की आत्मा नॉर्मल लड़कियों को नहीं बल्कि सिर्फ मॉडर्न लड़कियों को उठा कर ले जाता है। खैर अब ये सोचते हैं कि कैसे इस सरकटे दानव को गांव से बाहर निकाला जाए। तब ये सोचते हैं कि क्यों ना stree की आत्मा को दोबारा से बुलाया जाए ताकि वो सरकटे दानव को भगा दे। लेकिन stree को दोबारा बुलाए कैसे? तब इनको ख्याल आता है अपने दोस्त जना का। तो अब ये जना के पास पहुंचते हैं। जना जो कि दिल्ली में था और वो यूपीएससी की पढ़ाई कर रहा था। लेकिन विकी और बिट्टू जब यहाँ जना के घर पहुंचते हैं तब इनको यहाँ पर कुछ आवाज़ें सुनाई देती है और जब ये देखने के लिए जाते हैं तब इनको एक भेड़िया मिलता है, एक अजीब सा भेड़िया। अब ये भेड़िया विकी और बिट्टू को देखकर यहाँ से भाग जाता है, लेकिन ये भेड़िया कौन था, क्यों था, ये हमें बाद में पता चलेगा। खैर अब विकी और बिट्टू भी इस बात को इग्नोर करते हैं और जना को लेकर चंदेरी पहुंचते हैं। यहाँ पहुंचकर वो जना को बताते हैं कि यहाँ पर एक सरकटा दानव आ गया है जो लड़कियों को लेकर चला जाता है और उसे भगाने के लिए हमें stree को बुलाना पड़ेगा और stree को सिर्फ तू ही बुला सकता है क्योंकि तेरे अंदर एक बार stree आई थी तो तू ही है जो कि stree को दोबारा से बुला सकता है। तो खैर ये सारे अब जना को मना लेते हैं, जिसके बाद ये सारे लोग पहुंचते हैं दोबारा से चुड़ैल के किले में। लेकिन यहाँ आने के बाद वो stree को नहीं ढूंढ पाते। तो इनको ऐसा लगता है कि अगर जना यहाँ पर अकेला रहे तभी stree यहाँ पर आएगी। तो ये लोग जना को अकेले छोड़कर यहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी stree यहाँ पर नहीं आती। जिसके बाद अचानक से जना के अंदर कोई आत्मा आ जाती है और अचानक से जना की सांसें बंद हो जाती है। ऐसा लगता है कि जना यहाँ पर मर चुका है, लेकिन फिर अचानक से वो उठता है और यहाँ सबको कहता है कि भागो, वो आ रहा है। ये कहकर वो यहाँ से भाग जाते हैं।
और इनके पीछे पड़ा हुआ था वही सरकटा दानव। तो अब ये लोग किसी तरीके से बचते बचाते अपने गांव तक पहुंचते हैं, लेकिन वो सरकटा दानव इनका पीछा करते हुए यहाँ पर भी पहुंच गया था। यहाँ पहुंचकर वो सरकटा दानव अब यहाँ विकी को पकड़ लेता है, बट यहाँ पर विकी को बचाने के लिए और कोई नहीं बल्कि श्रद्धा आ जाती है और श्रद्धा यहाँ पर अपनी चुड़ैल वाली जादुई चोटी का इस्तेमाल करती है और सरकटे दानव को फिलहाल के लिए गांव से भगा देती है। खैर अब सब लोग काफ़ी चौंक जाते हैं श्रद्धा को देखकर कि उसके पास ये शक्ति कैसे आई और उसने चुड़ैल की चोटी को अपनी चोटी के साथ क्यों जोड़ा, उसने ऐसा क्यों किया। बट श्रद्धा यहाँ पर इस बात का जवाब नहीं देती और ये बात को घुमा देती है और कहती है कि इस वक्त हमें उस सरकटे दानव के बारे में सोचना चाहिए। खैर अब यहाँ पर जना बताता है कि जब वो थोड़ी देर के लिए मर गया था तब वो सरकटे दानव के इलाके में पहुंच गया था। वहां पर वो गांव की सारी लड़कियों को भी देख पाता है जिनको कि सरकटे दानव ने अपना बंदी बना लिया था और वहां पर किसी भी लड़की के सर पे एक भी बाल नहीं थे, सभी लोग टकली हो चुके थे। और इसके बाद गांव की सारी औरतें, सारी लड़कियां काफ़ी डर चुकी थी, जो कि अब विकी के पास आती हैं और कहती हैं कि भाई तू ही अब हमें बचाएगा, तू ही हमारा रक्षक है। पहले जैसे तूने stree को गांव से बाहर निकाला था, इस बार तू सरकटे दानव को भी गांव से बाहर निकालेगा, तू ही हमारे गांव का रक्षक है। और विकी के दोस्त भी उससे कहते हैं कि हाँ तू कर सकता है, तू ही है जो कि उस सरकटे दानव को यहाँ से बाहर निकाल सकता है। और फिर श्रद्धा यहाँ पर विकी को एक खंजर देती है, कहती है कि इस खंजर से तुम्हें उस सरकटे दानव के दिल के ऊपर हमला करना पड़ेगा। अब जैसे तैसे विकी ये काम करने के लिए मान जाता है, लेकिन फिर विकी पूछता है कि हम उस सरकटे दानव को बुलाएंगे कैसे। तब रुद्र भैया कहते हैं कि वो सरकटा दानव लड़कियों से बहुत प्यार करता था, मतलब उसे लड़कियां बहुत पसंद है। तो अगर हम गांव में एक डांस का फंक्शन रखें जहां पर एक सुंदर से लड़की डांस करे तो उसे देखकर वो सरकटा दानव ज़रूर से आएगा। तो अब ये लोग एक सुंदर सी लड़की ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं, जहां पर रुद्र भैया अपने दोस्त के पास पहुंचते हैं। अब ये दोस्त है या क्या है फिलहाल तो नहीं पता, लेकिन इनका नाम है शमा, जो कि रुद्र की दोस्त हैं। तो यहाँ पर शमा जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और वो रुद्र को पहले से अच्छे से जानती है और वो रुद्र के लिए कुछ भी करने को तैयार है। तो यहाँ पर शमा रुद्र भैया के लिए डांस करने के लिए मान जाती है, जिसके बाद गांव में नाच गाना शुरू हो जाता है और सुंदर सी लड़की को देखकर वो सरकटा दानव यहाँ पर आ जाता है। फिर ये सरकटा दानव विकी के पास आता है और उसको थोड़ी देर के लिए अंधा कर देता है, जिसके बाद वो यहाँ पर बाकी सारे लड़के जो यहाँ खड़े थे उन सभी लड़कों को अपने काबू में कर लेता है, वश में कर लेता है और यहाँ सबके सामने वो शमा को उठाकर यहाँ से भाग जाता है। तब गांव की सारी लड़कियां काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी और सभी लोग अपने घर के अंदर थे। और फिर हम श्रद्धा को देख पाते हैं जो विकी के पास आती है। यहाँ पर विकी श्रद्धा से पूछता है कि तुम कहाँ पर थी, वो दानव आकर शमा को उठाकर ले गया और तुम हमारे पास थी भी नहीं।
तब यहाँ पर श्रद्धा बताती है कि जब वो सरकटा दानव यहाँ गांव में आया था तब मैं उसके इलाके में जाकर बाकी लड़कियों को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मैं उसके इलाके में जा ही नहीं पाई। खैर अब ये सारी बातें होने के बाद यहाँ रुद्र भैया आते हैं। रुद्र भैया बताते हैं कि जो खत उसके पास आया था उस खत के बारे में वो पता कर चुके हैं। वो खत कहाँ से भेजा गया है पता चल चुका है। तो दरअसल वो खत भोपाल से भेजा गया था। तो अब रुद्र, विकी और जना तीनों मिलकर भोपाल पहुंचते हैं, जहां पर वो अक्षय को देख पाते हैं। इस कैरेक्टर का नाम मुझे नहीं पता, इसलिए मैंने इसको अक्षय कह दिया। तो यहाँ पर अक्षय जो कि एक मेंटल असाइलम में था, मतलब वो भी थोड़ा पागल ही था, तो यहाँ पर अक्षय बताता है कि वो उस सरकटे दानव यानी उसी मुखिया का वंशज है। और जब अक्षय को पता चलता है कि वो सरकटा दानव दोबारा से वापस आने वाला है, तब अक्षय ने ही वो चिट्ठी लिखकर रुद्र भैया को भेजा था। तो खैर अब विकी पूछता है कि बताइए फिर उस सरकटे दानव को हम कैसे रोके। तो यहाँ पर अक्षय एक शायरी मारता है और इसी शायरी के जरिए वो बताता है कि सरकटे दानव को कैसे रोकना है। तो अक्षय बताता है कि उस सरकटे दानव को उसी के इलाके में जाकर मारना पड़ेगा और उसके इलाके में ना ही कोई लड़का जा सकता है, ना ही कोई लड़की, ना ही कोई इंसान और ना ही कोई जानवर, बल्कि उसके इलाके में लड़का और लड़की के कॉम्बिनेशन ही जा सकते हैं। और साथ ही में उस दानव को एक लड़की की बलि देनी पड़ेगी, तभी गांव वालों को उस दानव से छुटकारा मिलेगा। तो इसके बाद विकी और उसके दोस्त ये सोचने लग जाते हैं कि उसके इलाके में कैसे जाएं, मतलब दानव के इलाके में ना वहाँ पर लड़की जा सकती है ना लड़का, दोनों का कॉम्बिनेशन जा सकता है, तो कैसे जाएंगे। खैर ये सब सुनकर श्रद्धा कहती है कि ये सब तुम मेरे ऊपर छोड़ दो, ये मैं देख लूँगी, बस तुम उस सरकटे दानव को मारने के लिए तैयार हो जाओ। जिसके बाद विकी प्रैक्टिस करने लग जाता है कि कैसे वो सरकटे दानव के सर को काटेगा। और अब तैयार होने के बाद ये दोबारा से उसी चुड़ैल के किले में पहुंचते हैं। ये अपने साथ अपने दोस्त बिट्टू को भी लेकर आए थे, बिट्टू जो कि अभी भी सरकटे दानव के वश में था। तो यहाँ पर ये लोग बिट्टू को बांध कर लेकर आए थे। जिसके बाद श्रद्धा अपने शक्तियों का इस्तेमाल करती है और वो विकी के अंदर घुस जाती है, यानी लड़का लड़की दोनों एक साथ हो जाते हैं और फिर ये दोनों मिलकर उस दानव के इलाके में पहुंच जाते हैं। यहाँ पहुंचकर ये दोबारा से अलग हो जाते हैं। यहाँ पहुंचकर श्रद्धा कहती है कि अब मुझे अपनी बलि देनी पड़ेगी, तुम जाकर सारी लड़कियों को बचा लो और मैं अपनी बलि दूंगी। लेकिन ये सुनकर विकी कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं होने वाला, तुम अपनी जान नहीं दोगी। लेकिन श्रद्धा विकी को समझाती है कि देखो ऐसा नहीं हो सकता, मुझे अपनी जान देनी पड़ेगी, मुझे अपनी बलि देनी पड़ेगी और चिंता मत करो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ ही रहूंगी। खैर अब ये सब सुनने के बाद विकी फाइनली बाकी सारे लड़कियों को बचाने के लिए जाता है, लेकिन दूसरी तरफ वो सरकटा यहाँ पर आ जाता है और वो श्रद्धा के अंदर से उसकी आत्मा को खींचने लग जाता है। लेकिन श्रद्धा के साथ साथ ये दानव बाकी लड़कियों के आत्माओं को भी चूस रहा था, मतलब एब्जॉर्व कर रहा था, ठीक है। ये देखकर विकी भाग कर आता है और वो सरकटे के सर को दो टुकड़े कर देता है, जिससे श्रद्धा और बाकी सारे लड़कियां बच जाती है। लेकिन वो सरकटा दोबारा से ठीक हो जाता है और अब एक सरकटा नहीं बल्कि यहाँ पर तीन चार सरकटे आ जाते हैं। और तभी श्रद्धा को यहाँ पर एक तलवार दिखाई देती है, एक ऐसी तलवार जो कि पत्थर के अंदर गड़ी हुई थी। दरअसल चुड़ैल ने इसी तलवार का इस्तेमाल करके उस मुखिया को जान से मारा था। तो अब विकी इस तलवार के पास आता है, लेकिन विकी इस तलवार को यहाँ से निकाल नहीं पाता, जिसके बाद ये सारे के सारे सरकटे श्रद्धा और विकी के ऊपर भारी पड़ रहे थे। और तभी यहाँ पर एंट्री होती है वरुण धवन की, एक्चुअली भेड़िए की। तो आपने भेड़िया मूवी तो देखा ही होगा, तो वही मूवी का भेड़िया जो कि वरुण धवन था, तो वही यहाँ पर आता है, यानी वो और ये मूवी दोनों आपस में यहाँ पर कनेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर वरुण जो कि इंसान और जानवर का कॉम्बिनेशन है, तो वो यहाँ पर आता है और भेड़िया बनकर सरकटे दानव के साथ लड़ाई करता है। लेकिन तभी सरकटे का बाकी शरीर यहाँ पर आ जाता है और ये सरकटा दानव अब सबके ऊपर फिर से भारी पड़ जाता है। और ये सरकटा दानव श्रद्धा का गला पकड़ लेता है और उसकी चोटी से चुड़ैल की चोटी को अलग कर देता है, जिसके बाद श्रद्धा को काफ़ी दर्द होता है। तो श्रद्धा यहाँ पर माँ कहकर चिल्लाती है और तभी यहाँ पर एंट्री होती है दोबारा से चुड़ैल यानी stree की, यानी जो ये stree है वो श्रद्धा की माँ है और जो ये श्रद्धा है वो चुड़ैल की बेटी है। तो अब यहाँ पर चुड़ैल और दानव के बीच में थोड़ी सी फाइट होती है और इसी बीच श्रद्धा को दोबारा से तलवार के बारे में याद आता है और इस बार श्रद्धा यहाँ पर विकी से कहती है कि जाओ और उस पत्थर में गड़े हुए तलवार को दिल से निकालो, दिल से अगर निकालोगे तो वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर विकी तलवार के पास आता है और इस बार दिल से काफ़ी प्यार से वह तलवार को निकालता है। तलवार यहाँ पत्थर से निकल जाती है और वो इस तलवार को stree को पकड़ा देता है, यानी चुड़ैल के हाथों में दे देता है। जिसके बाद चुड़ैल दानव को पकड़कर घसीटते हुए लावा के पास लेकर आती है, जिस वजह से दानव का नीचे का शरीर पूरा आग में जल जाता है और फिर वो दानव के सर को भी दो टुकड़ों में काट देती है, जिसके बाद ये दानव का अंत यहीं पर हो जाता है। और फिर श्रद्धा अपनी माँ यानी चुड़ैल से कहती है कि माँ अब चली जाओ। और ये सुनने के बाद stree यानी चुड़ैल दोबारा से यहाँ से चली जाती है। और इसी के साथ सारे के सारे लड़कियाँ और सारे लोग, सारे लड़के अब उस सरकटे दानव के वश से बाहर आ चुके थे और सब कुछ ठीक हो चुका था। एंड आखिर में श्रद्धा दोबारा से चंदेरी छोड़कर जा रही होती है और तब श्रद्धा बताती है कि हाँ वो चुड़ैल की बेटी है और वो एक्चुअली में मरी हुई है, यानी श्रद्धा खुद एक आत्मा है, खुद एक भूतनी है जो कि कई सालों पहले मर चुकी है और अब आत्मा के रूप में वह दोबारा जिंदा हो चुकी है और आत्मा के रूप में ही वो अपनी माँ को मुक्ति दिलाने की कोशिश कर रही थी। लेकिन अब श्रद्धा को यहाँ से जाना पड़ेगा। तो अब हमारा विकी यहाँ पर काफ़ी उदास हो जाता है, लेकिन वो जाते जाते श्रद्धा से उसका नाम पूछता है। तब यहाँ पर श्रद्धा चुपके से विकी के कान में अपना नाम बताती है। यानी इस वाले मूवी में भी हमें श्रद्धा का असली नाम यानी इस कैरेक्टर का नाम हमें नहीं पता चलता। खैर जाते जाते श्रद्धा यहाँ पर विकी से कहती है कि तुम्हारे अंदर एक खास शक्ति है, तुम किसी खास मकसद के लिए यहाँ पर हो, और ये कहकर श्रद्धा यहाँ से गायब हो जाती है। देन हम विकी को देख पाते हैं कि उसका बॉडी ग्लो करने लगता है। इसका मतलब ये हो सकता है कि श्रद्धा अब हमेशा हमेशा के लिए शायद विकी के अंदर समा गई हो और बाद में वो विकी के अंदर से बाहर आए, या फिर ऐसा हो सकता है कि विकी के अंदर भी उसकी पावर्स आ चुकी हैं, उसे कुछ पावर्स मिल चुकी हैं जो कि हमें अगली मूवीज़ में पता चलेगा। तो अब डेफिनेटली ये सारे लोग मिलकर अब और भी मॉन्स्टर्स और भी घोस्ट वगैरह के साथ फाइट करेंगे अगली मूवीज़ में। तो आई होप आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी और मेरा एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आया तो बस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।